दोस्तों आज के इस वीडियो में Google Chrome का logo design करना बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा वॉच करिए तभी आपको पूरा समझ में आ जाना है। हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल में सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रकाश और चलिए बाकी हम आगे बात करते हैं। सबसे पहले मैं आज का सिंपल को बता देता हूं। तो ये रहा आज का टॉपिक। तो इसको किस प्रकार से बनाना है इसका सारा स्टेप्स वीडियो में बात करने वाला हूँ। वैसे तो इसको बनाने के लिए कोरल ड्रॉ के अंदर में कई तरीका हो सकते हैं, बट मैं उन सारे दोस्तों के लिए बता दूं जो अभी अभी कोरल ड्रॉ सीख रहे हैं। तो चलिए हम आगे बात करते हैं। मैंने न्यू पेज ले लिया और टूल बॉक्स में से इलिप्स टूल को सिलेक्ट कर रहा हूँ इस तरीके से, और कंट्रोल के साथ में यहाँ पर एक बड़ा सा सर्कल ड्रॉ किया और पिक टूल इसका पर्टिकुलर साइज देने के लिए मैंने यहाँ से 200 बाई 200 दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। मैंने इंटर प्रेस किया और पी प्रेस करूंगा और सेंटर में आ जाना है। और डुप्लीकेट करने के लिए प्लस का सिंबल को एक बार प्रेस करूंगा और उसका साइज को देने वाला हूँ 70 बाई 70 और इंटर प्रेस करूंगा, कंट्रोल डी करूंगा और एक डुप्लीकेट बनाने के लिए इस तरीके से यहाँ पे तीन ठो सर्कल बन चुका है। बाहर क्लिक डिसलेक्ट और टूल बॉक्स में से बेजर टूल को सिलेक्ट कर रहा हूँ और, और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा क्वाड्रेंट, एक बार क्लिक करूंगा और इस तरह से ड्रैग करूंगा यहाँ तक। अगर बाहर भी चला जाए तो कोई दिक्कत नहीं, चलिए मैं बाहर कर देता हूँ और यहाँ पर क्लिक करूंगा इस तरह से। पिक टूल और एक बार इसमें क्लिक करूंगा तो इस प्रकार का आपको एंकर पॉइंट यानी कि छोटा सा सर्कल आपको मिल जाना है। इसको ड्रैग करना है और ये वाला सेंटर में डाल देना है। ऑल्ट एफ सेवन प्रेस करना है ट्रांसफॉर्म को ओपन करने के लिए। मैंने पहले से ओपन करके रखा है तो यहाँ से ओपन करूंगा और रोटेशन वाले ऑप्शन में एंगल में देखना है 120 डालना है और कॉपीज में 2 करना है और अप्लाई करना है। इस तरीके से ये बन जाना है। बाहर क्लिक डिसलेक्ट। फिलहाल मैं इस ट्रांसफॉर्म को यहाँ से मैं मिनिमाइज करता हूँ। कंट्रोल ए करूंगा और कंट्रोल जी करूंगा तो ग्रुप हो जाएगा। बाहर क्लिक डिसलेक्ट और टूल बॉक्स में जाना है और सबसे नीचे यहाँ क्लिक करूंगा और यहाँ से स्मार्ट फिल टूल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर डिफॉल्ट कलर मैं अप्लाई करूंगा यहाँ भी और इस वाले भाग में। पिक टूल और एक बार इसमें क्लिक करूंगा तो ये वाला एंकर पॉइंट आपको मिल जाना है, यानी कि ये छोटा सा सर्कल इसको यहाँ पर डाल देना है। बाहर क्लिक डिसलेक्ट और एक लाइन में क्लिक करूंगा सिलेक्ट हो जाएगा और कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करूंगा डिलीट हो जाएगा। कंट्रोल ए करना है, उसके बाद यहाँ से राइट क्लिक करेंगे तो इसका आउटलाइन रिमूव हो जाना है। बाहर क्लिक डिसलेक्ट। अब ये वाले छोटा सर्कल में मैं यहाँ पर सियान कलर में अप्लाई करूंगा यहाँ से। बाहर क्लिक डिसलेक्ट और ये वाले मिडिल वाले सर्कल है उसमें व्हाइट कलर कर दूंगा। बाहर क्लिक डिसलेक्ट और इस वाले भाग में मैं रेड कलर अप्लाई करूंगा इस तरीके से। बाहर क्लिक डिसलेक्ट ट्रांसफॉर्म को यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ और रेड वाले भाग को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं अप्लाई कर दूँगा। इस तरीके से ये बन जाना है। बाहर क्लिक डिसलेक्ट और इस वाले भाग को मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं येलो कलर अप्लाई करूँगा। बाहर क्लिक डिसलेक्ट और इधर वाले भाग को सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पर मैं ग्रीन कलर अप्लाई कर देता हूँ। इस तरीके से बन जाना है। बाहर क्लिक डिसलेक्ट। फिलहाल के लिए मैं यहाँ से ट्रांसफॉर्म को मिनिमाइज कर देता हूँ। कंट्रोल ए करूंगा सेलेक्ट करने के लिए, कंट्रोल जी करूंगा ग्रुप करने के लिए, बाहर क्लिक डिसलेक्ट। तो इस प्रकार से ये बन करके तैयार हो जाएगा बहुत ही आसानी से। एक बार बड़ा करके आपको मैं दिखाता हूँ। तो इस प्रकार से ये दिखाई देने लगेगा। दोस्तों मैंने छोटा कर दिया। दोस्तों यही था आज का छोटा सा ट्यूटोरियल और ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं और यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और मेरा आने वाले वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको न्यू वीडियो का अपडेट मिलता रहे। और मिलते हैं आने वाले वीडियो में और thank you so much for watching this video.